नमस्कार दोस्तों, Ajayastromoneyguru चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कनाडा में मसूर और मटर के स्टॉक में होने वाली वृद्धि के बारे में। हाल ही में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार कनाडा में 2024-25 सीजन के दौरान मसूर का उत्पादन लगभग 26 लाख टन तक पहुंचने का अनुमान है। ये पिछले वर्ष की तुलना में लगभग 8 लाख टन की वृद्धि है। इस वृद्धि का मुख्य कारण अनुकूल कृषि परिस्थितियां और खेती के क्षेत्र में विस्तार है। रिपोर्ट के अनुसार इस सीजन के दौरान कनाडा से मसूर और मटर के निर्यात में भी बढ़ोतरी की संभावना है। कृषि और खाद्य कनाडा के अनुमानों के अनुसार लाल मसूर का कुल उत्पादन लगभग 16 लाख टन और हरे मसूर का उत्पादन 7 लाख टन रहने की संभावना है। इससे कुल निर्यात लगभग 21 लाख टन तक पहुंच सकता है। प्रमुख आयातक जैसे कि संयुक्त अरब अमीरात, यूरोपीय संघ और तुर्की इन निर्यातों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। इसके अलावा सीजन के अंत तक कनाडा के मसूर स्टॉक में लगभग 50 प्रतिशत की वृद्धि हो सकती है, जो पिछले वर्ष के मुकाबले लगभग 4.5 लाख टन तक पहुंच सकता है। मटर की कीमतों में भी उतार चढ़ाव देखा जा रहा है। वर्तमान में हरे मटर की कीमत लगभग 60 सेंट प्रति पाउंड है, जो पिछले महीने की तुलना में 7 सेंट अधिक है। लाल मसूर की कीमत भी 33.5 सेंट प्रति पाउंड तक पहुंच गई है। पीले मटर की कीमत 9.5 से 11.5 कनाडाई डॉलर प्रति बुशल के बीच है और हाल के महीनों में इसकी मांग में वृद्धि देखी जा रही है, विशेषकर पश्चिमी कनाडा में। इस सीजन के अंत तक मटर का स्टॉक भी पिछले वर्ष की तुलना में बढ़कर लगभग 4.75 लाख टन तक पहुंच सकता है, जो कि पिछले वर्ष के 1.65 लाख टन के मुकाबले काफी अधिक है। इन सभी आंकड़ों से यह स्पष्ट होता है कि कनाडा के मसूर और मटर बाजार की स्थिति काफी मजबूत है। उच्च उत्पादन और निर्यात की मांग के चलते 2025 में एक सकारात्मक दृष्टिकोण सामने आ रहा है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और इस वीडियो को लाइक करें। आपकी टिप्पणियों का हमें इंतजार रहेगा। धन्यवाद।